पड़ोस की महिला से बात न करने को लेकर हुए विवाद में पाँच लोगों ने मिलकर एक युवक की हत्या कर डाली। इस दौरान आरोपी ने तेज धार वाले चाकू से मृतक के गले में वार कर घटना को अंजाम दिया।
durg के कोतवाली थाना क्षेत्र अंतर्गत ग्राम मोहलई में बीती रात एक युवक ओम प्रकाश को पाँच लोगों ने विवाद के चलते गले में चाकू से वार कर मौत के घाट उतार डाला। इसकी जानकारी लगते ही मौके पर पहुँची durg पुलिस ने गंभीर रूप से घायल युवक को जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहाँ डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। गौरतलब है कि मोहलई गाँव निवासी ओम प्रकाश की गाँव के पाँच लोगों ने मिलकर हत्या कर दी। मृतक सेंटरिंग मिस्त्री का काम किया करता था। मोहलई में ओम प्रकाश के दोस्त की शादी चल रही थी। इस दौरान पंचशील नगर के पाँच नाबालिग भी पहुँचे। ऐसा बताया जा रहा है कि पाँचों नाबालिगों का ओम प्रकाश से पुरानी रंजिश चल रही थी। किसी पड़ोस की महिला से बात नहीं करने को लेकर विवाद चला। फिर विवाद इतना बढ़ गया कि पाँचों आरोपियों ने उसे मौत के घाट ही उतार डाला। इस मामले में मिली जानकारी के अनुसार शादी में जाने के बाद पुरानी रंजिश खत्म करने नाबालिगों ने पहले ओम प्रकाश को अकेले में बुलाया और पाँचों आरोपी शादी स्थल से कुछ दूर पर मिले। इस बीच विवाद खत्म करने की बात पर बहस होने लगी। बात बात में विवाद बढ़ गया। एक नाबालिग ने चाकू निकाला और ओम प्रकाश का गला रेत दिया। इससे ओम प्रकाश लहूलुहान होकर गिर पड़ा। इसके बाद पाँचों नाबालिग वहाँ से फरार भी हो गए। चाकू लगने के बाद भी ओम प्रकाश गले में हाथ दबाते हुए शादी स्थल तक पहुँचा और वहीं गिर गया। ये देख शादी समारोह में सनसनी फैल गई। इसके बाद वहाँ से उसे अस्पताल ले जाया गया, जहाँ उसकी मौत हो गई। इस मामले में durg पुलिस ने मामले को संज्ञान में लेते हुए सभी पाँचों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, जिसमें चार नाबालिग बताए गए हैं और एक की बालिग होने की जांच चल रही है। इस संबंध में एडिशनल एसपी अभिषेक झा ने जानकारी दी।
ये थाना कोतवाली के कोतवाली का मामला है जो ग्राम मोहलाई में घटना घटी थी। बीती रात लगभग साढ़े बारह बजे के आसपास पुलिस को सूचना मिली थी कि कुछ लोगों ने मिलकर के एक व्यक्ति की चाकू से मारकर हत्या कर दी है। इसमें तत्काल पुलिस वहाँ पर पहुँची और अपनी कार्रवाई करते हुए तत्काल उनकी पहचान करने का प्रयास किया गया और घेराबंदी किया गया और रात में सुबह सुबह होते तक के हम लोगों ने जितने आरोपी उसमें शामिल थे सभी आरोपियों को अभी हिरासत में ले लिया है।
सर हत्या का क्या कारण था?
हत्या का कारण था कि जो जो आरोपी है, जो मृतक है, जो मृतक है वो बार बार जो एक महिला जो वहाँ पड़ोस में रहती है उससे जो आरोपी लोग मिलते थे तो वो टोकता था बार बार कि उसको मना करता था। और आज इसी बात को लेके रात में भी वही घटना घटी जिसमें इन लोगों ने सभी लोगों ने एक राय होकर के उसकी हत्या कर दी।
सर कितने आरोपी गिरफ्तार हुए?
इसमें पाँच आरोपी हैं और लगभग सभी इसमें चार तो नाबालिग हैं और पांचवे के उम्र के संबंध में दस्तावेजों का परीक्षण किया जा रहा है।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.